UKPSC में आने वाले ये सवाल आप इग्नोर नहीं कर सकते, है ना। जो ये टाइप है इसका नाम है पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग। हमेशा सबसे आसान टाइप होता है, मगर बच्चे ये क्वेश्चन गलत कर देते हैं, तो प्रैक्टिस जरूर करके जाना। देखो जो भी चीज आपको लग रही है ना आसान है, वो तब तक आसान है अगर आपने उसकी प्रैक्टिस की हुई है, क्वेश्चंस किए हुए हैं। अगर क्वेश्चन नहीं किए हुए तो आप फंसोगे ही फंसोगे, या ज्यादा टाइम ले लोगे या गलत टिक कर दोगे, ठीक है। तो इसमें किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ये तो दिख ही रहा है कि कोई एक वृत्त था, कोई एक सर्कल था, उसे पहले फोल्ड किया गया है इस तरह से, आपने बोला ठीक है। फिर उसे जब वो हाफ बन गया तो फिर उसे फोल्ड किया, फिर उसे फिर फोल्ड किया, फिर उसे एक डॉट बना दिया। तो कितनी बार किया है मैं इसको आपको पेपर के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं। पहली बार में क्या किया, इस तरह से हमारे पास ये पेपर है, इसे हमने एक बार फोल्ड किया तो आपने बोला ठीक है ये बन रहा है। फिर हमने क्या किया, इसको एक और बार फोल्ड किया, इस तरह से बन गया, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं इसमें समझिए कितनी बार, और फिर थर्ड वाले में भी इसे कह रहे हैं कि इसे भी फोल्ड कर ले रहे हैं। ये देख रहे हो यहाँ पे ये एरो जो बना हुआ है, इसमें क्या कर रहे हैं, आपने बोला फोल्ड कर रहे हैं, तो एक और बार फोल्ड करना है, जितनी बार एरो है उतनी बार फोल्ड करना है। ये फोल्ड किया और फिर आपने बीच में क्या करना है, एक वो बनाना है, पंच करना है। तो कितने पंच लगेंगे ये आपसे पूछा जा रहा है। इस तरह से फिगर बन जानी है, ठीक है ना। तो आपको एक चीज समझ में आ गई कि ये वाली फिगर तो बिल्कुल गलत होगी, क्योंकि ये ऐसे आना था, एक पंच इधर आना था, एक पंच इधर आना था। ये वाली फिगर हो सकती थी, मगर ये कॉर्नर पे पंच नहीं कर रहा है, ये एकदम सेंटर पे कर रहा है, इसलिए ये बाहर हो गया। फिर आपने कहा कि ये वाली फिगर हो सकती है और ये वाली फिगर नहीं होगी, क्योंकि दो पंच नहीं कर रहे हैं ना। और ये बात समझ में, ऐसे करके यहां पे दो बार पंच नहीं कर रहे हैं ना, एक ही बार पंच कर रहे हैं, इसमें तो एक ही आ रहा है, तो ये भी बाहर हो गया, तो ये आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी यही काम कर रहा है। उन्होंने सेंटर पे क्या किया, पहले ये सर्कल था, इसे इस तरह से फोल्ड किया, फिर ये ऐसे हाफ सर्कल बन गया, फिर से फोल्ड किया, फिर क्वार्टर जब सर्कल बना तो उसे बीच में से कुछ इस तरह से कट कर दिया गया है। गॉट it, आगे बात समझ में। बीच में से जब ये कट किया तो ये बीच में सर्कल बनना चाहिए। आपने बोला केवल और केवल तीसरा ऑप्शन है, टिक कीजिए, आगे बढ़ जाइए, ठीक है। अब ये तीसरा क्वेश्चन है, ठीक है। प्रैक्टिस जरूर करनी है आपने, प्रैक्टिस के लिए बीच बीच में क्वेश्चन छोड़ता रहूंगा, उनके आंसर बताना। तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कमेंट करके जरूर बताइए, है ना। चलिए चौथा क्वेश्चन हमने देखा, हमने देखा कि भैया इस तरह से था, पहले ऐसे में फोल्ड किया, ओके, फिर ऐसे में फोल्ड किया, ओके, फिर ऐसे में फोल्ड किया, ओके, और बाद में ये पंच कर दिया। तो ये वाला पोर्शन उठा करके देखो इसमें आ रहा है क्या? आपने बोला नहीं यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे आना चाहिए था, ये बाहर हो गया। इसमें बिल्कुल आ रहा है, मगर ये जब ओपन होगा तो ये इधर भी आना चाहिए था, इधर नहीं आ रहा है तो ये बाहर हो गया। इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, ठीक है, ये वाला सही चल रहा है। इसमें बीच में नहीं आ रहे हैं ये पंच, है ना, यहाँ नहीं दिख रहे हैं, इसलिए हम इसे भी बाहर कर देंगे, केवल और केवल दूसरा सही हो जाएगा। पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग है इसका नाम। फिर ये वाला <laughs> क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है तो इसे छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इस क्वेश्चन को देखिए कहाँ पे है, ये वाला पोर्शन को अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो ये दो को पकड़ना है, इस पूरे पोर्शन को मैं पकड़ रहा हूँ, इस पोर्शन को पकड़ रहा हूँ, यहाँ रखता हूँ, मैं बोल रहा हूँ ये बाहर हो गया। फिर मैं इसको देख रहा हूँ, ये भी बाहर हो गया। फिर मैं इसे देख रहा हूँ, ये भी बाहर हो गया। क्या आंसर हो गया? दूसरा आंसर हो गया। फिर आप देखिए ये क्वेश्चन है, इसमें इस तरह से फोल्ड कर रहे हैं, ये याद रखना, अलग अलग तरह से करते हैं, कई बार समझ में नहीं आता बच्चों को, ये इस तरह से कर रहे हैं। फिर इसके बाद इन्होंने ऐसे में भी फोल्ड किया और यहाँ पे पंच किया है और यहाँ पर पंच किया है। तो ये वाला पोर्शन उठाओ और देखो किसमें ऐसा बन रहा है। ये अगर मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँ तो ये कुछ इस तरह से आएगा। आप बोलोगे ये तो बाहर हो गया। अगर मैं इसे दिखाऊं तो आप कहोगे ये वाला बिल्कुल सही चल रहा है। इस वाले को दिखाएं तो आप बोलोगे ये तो पता नहीं क्या बदतमीजी कर रहा है। इसे अगर दिखाऊं तो आप कहोगे ये भी बदतमीजी कर रहा है। तो सारे बदतमीजी कर रहे हैं, केवल तीसरा वाला बदतमीजी नहीं कर रहा है, तो उसे लो, आगे बढ़ जाओ। समझ में आ रही है बात? फिर से सर्कल को पहले ऐसे में फोल्ड किया, जब वो हाफ हो गया, सॉरी पहले वो हाफ हो गया तो फिर उसे क्या किया, ऐसे में भी फोल्ड कर दिया हाफ होने के बाद, ऐसे में भी फोल्ड कर दिया जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया, और फिर यहाँ पे यूं काटा है, यहाँ पे यूं काटा है और यहाँ पे यूं काटा है। आप यही वाला पोर्शन पकड़ के ना सब जगह देख लो कि कौन सा बन रहा है। आपने बोला पहले वाला बन सकता है, दूसरे वाला बिल्कुल नहीं बन सकता, तीसरे वाला तो बदतमीजियां कर रहा है, चौथा वाला भी बदतमीजियां कर रहा है, केवल पहले वाला आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भैया, ऐसे ऐसे फोल्ड किया, इसको लिख देता हूं पांचवा क्वेश्चन, आंसर करके बताइए क्या होगा। ठीक है, पीछे जाना, थोड़ा सा पॉज करना और देख लेना। फिर इस वाले क्वेश्चन को देखा आपने, थोड़ा सा नीचे थोड़ा ऊपर है, कितने पोर्शन को देखो, इतने पोर्शन को देखो, थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर होना चाहिए था। इतने पोर्शन को देखो, ये तो बिल्कुल बाहर हो गया। इतने पोर्शन को देखो, थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर ठीक चल रहा है। इतने पोर्शन को देखो, आपने बोला बदतमीजी कर रहा है, केवल और केवल दूसरा ऑप्शन सही हो गया। फिर आपने क्या कहा, केवल इतने पोर्शन को देखो, इतने को, इतने को देखने गए तो हमने बोला ऐसे ही तो आएंगे, मैंने कहा ठीक है, इसमें तो केवल एक ही आ रहा है, ये बाहर हो गया। फिर आपने बाहर करने पे जाना फोकस करना है, आपने बोला ये भी बाहर हो गया। फिर आपने इस पे फोकस किया, आपने बोला ये तो बदतमीजी कर रहा है, केवल और केवल इसे हम बाहर नहीं कर पा रहे हैं, तो ये आंसर हो जाना है। अगला क्वेश्चन देखिए भैया, कैसे फोल्ड कर रहा है? ऐसे ऐसे लेके इधर और इधर कर ले रहा है, ठीक है। आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का। कुछ क्वेश्चंस करोगे ना तभी तो प्रैक्टिस होगी, अदरवाइज कैसे हो पाएगा। जो मैं चीजें बता रहा हूं उन्हें अप्लाई करो। इतने पोर्शन को उठा के रख के देखो कि कौन सा वाला होने वाला है, कौन सा नहीं होने वाला। You will have your answer in your pocket, है नहीं, ठीक है। फिर आपने क्या देखा कि ये चार पांच आकृतियां हैं, ये किस में है? क्वेश्चन नंबर सेवन निहित है, पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा बन सकता है, ठीक है। तो आपने इसे भी कर लेना। क्वेश्चन नंबर सेवन लिख ही चुका हूं मैं उसमें। क्वेश्चन नंबर ये करते हैं, इसमें पहले पेपर था उसे नीचे की तरफ फोल्ड किया, फिर उसे ऐसे फोल्ड किया, ओके, और फिर यहाँ से यूं पंच किया, तो आप केवल इतने वाले पोर्शन को पकड़ो। मैंने पकड़ा, मैंने कहा ये तो हो ही नहीं रहा है, यहाँ पे बाहर कर दिया। फिर मैंने इसे देखा, मैंने कहा कि यहाँ पे भी नहीं होना चाहिए था, इसे देखा ये भी नहीं होना चाहिए था, अब बच ही कुछ नहीं रहा है तो क्या करूं तो करूं क्या, और जाऊं तो जाऊं कहाँ। केवल और केवल यही ऑप्शन होना चाहिए, मगर बीच में पंच नहीं है, तो ये क्वेश्चन गड़बड़ हो सकता है। ये क्वेश्चन क्या हो सकता है? गड़बड़ हो सकता है। आप इसे देख लेना, इसका भी आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर एट नाम दे दिया मैंने इसे। अगला देखिए जी, कैसे फोल्ड कर रहा है। पहले उसने डायगोनली फोल्ड किया, फिर ऐसे और ऐसे लेके इन्हें इधर और इधर फोल्ड किया, और फिर यहाँ पे पंच कर दिया, ठीक है। फिर जब ये ओपन होंगे, यहाँ यहाँ आएगा पंच, नहीं आएगा, आपने बोला आना तो चाहिए, और यहाँ यहाँ जो ये पंच आए हैं वो फिर कहाँ जाएंगे? हाँ ये नीचे आए हैं ना, हाँ नीचे आए हैं तो इधर इधर आना चाहिए, और ये इधर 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 ऐसे कुछ होना चाहिए। ऐसी केवल और केवल एक ही फिगर दिख रही है, इसे टिक करो और आगे बढ़ जाओ। फिर ये वाला देखा आपने, इसमें क्या करना है, इन सबको यूज करना है, कौन सी फिगर बन रही है ये चेक करना है, ठीक है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन लिख दिया हमने, इसे भी कीजिए और आंसर बताइए। फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन लिख दिया हमने, कीजिए और आंसर बताइए। समझ में आ रहा है कैसे करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो भैया क्या होना है। आपने क्या देखा, पहले पेपर ऐसे था, इधर को फोल्ड किया, इधर को फोल्ड किया, फिर जब ये ऐसे बन गया तो इसे ऊपर की तरफ फोल्ड कर लिया और फिर पंच कर दिया। तो इतने पोर्शन को पकड़ो, एक दो तीन, केवल यही आंसर है, आगे बढ़ जाओ। फिर ये डाइस का क्वेश्चन है भैया, ये ये और ये सब मिलेंगे। आपने बोला अच्छा मिलेंगे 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 मिलेंगे, तो ये आ, ये दोनों तो एक दूसरे के अपोजिट दिख रहे हैं, ठीक है। और आपको एक चीज समझ में आ रही है कि ब्लैंक जो है, अच्छा ब्लैंक है, ब्लैंक, अच्छा हमें ये क्या दिख रहा है, ये ब्लैंक वाला सर्कल और ये डॉट सर्कल साथ में नहीं दिखेंगे क्योंकि अपोजिट है। किसमें, डाइस में पढ़ा था ना हमने, एक दो तीन, तो ये ब्लैंक वाला सर्कल और ये डॉट वाला सर्कल आपस में एक दूसरे के अपोजिट होंगे, ये साथ में नहीं दिखेंगे। दिख रहे हैं तो बाहर करो, दिख रहे हैं तो बाहर करो, दिख रहे हैं तो बाहर करो। केवल और केवल पहला ऑप्शन, तीस चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। डाइस नहीं आता समझ में तो डाइस पे हमने एक लेक्चर किया, इन्हीं सब लेक्चर्स में थर्टी जो लेक्चर किया उनमें से जाके देखिए आप कर पाएंगे इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को आपने देखा कि पहले फोल्ड किया, आपने बोला बिल्कुल, फिर इस तरह से फोल्ड किया और फिर जब ये फोल्ड हो गया तो फिर आपने ऐसे और ऐसे भी कर रहे हैं, इसका भी आंसर बताइए, इसे लिख देता हूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखो जी, पहले ऐसे फोल्ड किया, फिर ऐसे फोल्ड किया, फिर ऐसे फोल्ड किया, फिर बीच में ये डॉट बनाया। केवल इतने वाले पोर्शन को भी पकड़ लोगे तो आंसर आ जाएगा, आप बोलेंगे यही आंसर होगा और कोई नहीं हो रहा। ठीक है, जो भी बैंक का क्वेश्चन है ना मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, ऐसी वाली वाई वारी होगी ना, आनी चाहिए, पेपर तो आपने ही देना है। ठीक है, तीसरा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन नाम दे देता हूं, चेक करके बताना कि होगा या नहीं होगा। इस क्वेश्चन में देखोगे ये कॉर्नर पे ऐसे दो हैं, कॉर्नर पे दो हैं, बीच में नहीं है तो इसे बाहर करो, कॉर्नर पे दो हैं, इधर भी दो आएंगे, यही वाला आंसर लग रहा है, पहला आंसर हो जाएगा। इसमें फिर आपको दिख रहा है कि जो ये सर्कल है और ये वाले हैं, मतलब ये वाली फिगर कुछ इस तरह से बनेगी, ये जो कॉर्नर्स यूं निकल के आ रहे हैं ना, ये शेडेड वाले ऐसे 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 ये मिलेंगे, और जो वो ये वाला फेज है, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है और ये दोनों अपोजिट फेस साथ में नहीं दिखेंगे। जिसमें भी साथ में दिख रहे हैं वो बाहर हो जाएगा, इसमें दिख रहे हैं बाहर हो जाएगा, इसमें दिख रहे हैं बाहर हो जाएगा, इसमें दिख रहे हैं बाहर हो जाएगा, कौन सा बचेगा, ये वाला बचेगा। ठीक है, इस क्वेश्चन में देखिए जी क्या कर रहा है, एक में ये यूं बनाया और ये यहाँ पे बना दिया, ये तो बड़ी बदतमीजी सी लग रही है हमें, पहला वाला सही नहीं होगा, यही वाला सही होगा और किसी में ऐसा हो नहीं रहा है। चलिए जल्दी करने की कोशिश की हमने, और जो क्वेश्चन हमने आपके लिए छोड़े हैं वो क्वेश्चन आपने ज़रूर करना है ताकि आप प्रैक्टिस में रहें। और अभी तक मेरे ख्याल से इकतीसवां लेक्चर होगा ये हमारा आज का, अभी तक जो है, तो आपने इकतीस लेक्चर को अगर आप टू एक्स स्पीड में भी जाके देखेंगे तो आपका रीजनिंग वाला जो पोर्शन है, जिसमें कि मैथ्स के भी कुछ टॉपिक हमने किए हैं, वो अच्छे होंगे। और अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक ऐसा है जो अभी भी आपको नहीं आता है तो आप कॉमेंट करके ज़रूर बताइए, उसे करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। Thank you very much.